लाभार्थी पहचान प्रणाली अर्थात बेनिफिशरी आइडेंटिफिकेशन सिस्टम बीआईएस में आयुष्मान कार्ड बनाने की प्रक्रिया को बहुत ही आसान बना दिया गया है। आधार से जुड़े लाभार्थियों का आयुष्मान कार्ड बनाने हेतु राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण अर्थात एनएचए ने बहुत ही सरल मोबाइल ऐप बनाया है, जिसका नाम है मेरा पीएमजे। अब आशा या राज्य स्वास्थ्य एजेंसी द्वारा नियुक्त कोई भी अन्य एजेंसी मेरा पीएमजे ऐप के माध्यम से किसी भी गांव के लाभार्थी डेटाबेस को डाउनलोड करके लाभार्थियों की पहचान आसानी से कर सकती है। आशा कार्यकर्ता अथवा अन्य कार्ड क्रिएशन एजेंसियों के कार्य। आशा कार्यकर्ता या जिन एजेंसियों को स्टेट हेल्थ एजेंसी द्वारा कार्ड बनाने का कार्य सौंपा गया है, अब वे गांव के लाभार्थियों का डेटा एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकती हैं। इसके बाद वे घर घर जाकर उनका ई केवाईसी आसानी से कर सकती हैं और संबंधित विवरण भर सकती हैं। इस प्रक्रिया में सबसे पहले वे लाभार्थी से उनका आधार पूछकर सिस्टम में पहले से दर्ज आधार से मिलान करेंगी। उसके बाद लाभार्थी का फेस ओथ या ओटीपी आधारित बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करेंगी। आशा या ई केवाईसी करने वाले अन्य एजेंट को यह सुविधा दी गई है कि वे लाभार्थियों के विवरण को अपडेट कर सकें और वे लाभार्थियों का नवीनतम मोबाइल नंबर भी दर्ज कर सकते हैं। इससे लाभार्थियों से भविष्य में संवाद करने में सहूलियत होगी। आशा को सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से पीएमजे मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। ऐप डाउनलोड करते समय आरडी सर्विस भी होना चाहिए। डाउनलोड होने के बाद आपको पीएमजे ऐप की एक होम स्क्रीन दिखाई देगी। इसके बाद ऐप आपसे लोकेशन की अनुमति मांगेगा। यहाँ आपको allow while using the app पर क्लिक करना है। अब एक एनएचए डेटा शेयरिंग पॉलिसी दिखाई देगी, जिसे ध्यान से पढ़कर एक्सेप्ट पर क्लिक करना होगा। जिसके अगले पेज पर कुछ विकल्प दिखाई देंगे, वहीं दाईं ओर लॉगिन का विकल्प दिखाई देगा। अब आपको लॉगिन पर क्लिक करना है, जिसके बाद एक लॉगिन पेज खुलेगा, जहां दो विकल्प दिखाई देंगे, बेनिफिशरी एवं ऑपरेटर, जिसमें से आपको ऑपरेटर चुनना है तथा अपना 10 अंकों वाला मोबाइल नंबर दर्ज करना है। अब नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपको छः अंकों का एक ओटीपी आपके मोबाइल पर प्राप्त होगा और यदि आपको ये ओटीपी प्राप्त ना हो तो रीसेंड ओटीपी पर क्लिक करें। प्राप्त ओटीपी को दर्ज करने के बाद आपको चार अंकों का एक लॉक पिन बनाना होगा। यह पिन आपको ऐप इस्तेमाल के लिए याद रखना है। पिन बनाने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करें एवं एक बार फिर से पुष्टि के लिए अपना।